जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। मेरे पास इस बॉक्स में है Samsung Galaxy F55 5G। जैसे M सीरीज Amazon पे मिलता है, ये F सीरीज फ्लिपकार्ट पे मिलता है। But do you know F4 वैसे एक्चुअल मतलब फन होता है, F सीरीज का मतलब F4 Flipkart नहीं होता। और ये Samsung का ऐसा फोन है जिसके अंदर वीगन लेदर मिलता है बैक साइड। नॉर्मली Samsung के फोन में ये देखने को नहीं मिलता, इसके अंदर दिया गया है। तो करते हैं इसकी Unboxing, देखते हैं क्या कैसे दिया हुआ है। ये वैसे Review वीडियो तो नहीं है, let me clear, this video is made in collab with Samsung India. तो हमें सबसे पहले मिलता है स्मार्टफोन, स्मार्टफोन के साथ मिलता है एक सिम इजेक्टर पिन, और हमें मिलता है यहाँ पर यूजर मैनुअल के साथ type C to type C cable. As you know Samsung के बॉक्स में चार्जर नहीं मिलता, बट ये जो फोन है 45 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। वैसे मेरे पास जो कलर है इसका नाम है apricot crush. In real life आपको ऑरेंज कलर की याद दिलाएगा। एक और कलर में आएगा ये रिजन ब्लैक। बाकी याद रखिएगा दोनों ही कलर में आपको जो मटेरियल है वो वीगन लेदर मिलेगा। डिजाइन पैटर्न Samsung के मोस्टली फोन आप देख ही रहोगे अभी ऐसे आ रहे हैं जो कि इनके फ्लैगशिप सीरीज जैसे कि S twenty three series, S twenty four series, उस तरह के कैमरा मॉड्यूल मिनिमल सा देते हैं। बाकी यहाँ पर वीगन लेदर है तो मैंने आपको बता ही दिया। साइड में आपको स्टिचिंग टाइप दिख रहा होगा, ये एक्चुअल में डिजाइन है। और फोन ज्यादा थिक यानी कि ज्यादा मोटा फील नहीं कराता, लाइट वेट फील कराएगा। वन एट्टी ग्राम है, five thousand M H battery के साथ, और फोन कंफर्टेबल भी फील कराता है। और जो साइड में आप फ्रेम देख रहे हो ना, ये पॉलीकार्बोनेट का फ्रेम है। बाकी फोन थोड़ा बड़े साइज का है ये। अभी Display की बात करेंगे, कुछ जरूरी इन्फॉर्मेशन बात करते हैं। जैसे यहाँ आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलेगा, दो सिम या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड आप लगा पाएंगे। थ्री पॉइंट फाइव जैक नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको एनएफसी का सपोर्ट मिलेगा। डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलेगा आपको यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस के साथ। और जो आउटपुट है इसका, इसके जो आउटपुट है सुपर लाउड नहीं है, बट डेफिनेटली सिंगल स्पीकर से लाउड फील कराता है। और जो टाइपिंग के टाइम हैप्टिक मोटर है ना, वो वाइब्रेशन नॉर्मल वाला है। Connectivity के लिए यहाँ पे ये एक फाइव जी फोन है, इसके अंदर मैंने देखा वी ओ एन आर शो कर रहा है, फोर जी प्लस यानी कि कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी शो कर रहा है। साथ में वाईफाई सिक्स और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू मिल जाएगा। यहाँ पे Display की बात करें तो सिक्स पॉइंट सेवन इंच की ये full H D plus one twenty hertz super AMOLED plus display है। वैसे तो मैंने काफी पहले बताया हुआ है, अगर आपको नहीं पता तो सुपर एमोलेड जो प्लस वर्ड लग जाता है, मतलब वो जो Display है Samsung की अपनी टेक है, वहां पे थोड़ा सा Display को और थिन बनाया जाता है जिससे फोन और स्लिम हो सके, तो वहां प्लस वर्ड यूज होता है। बाकी कलर्स वगैरह आपको सुपर एमोलेड जैसे मिलते हैं। और जो ब्राइटनेस नंबर है यहाँ पे थाउजेंड नीट्स का हाई ब्राइटनेस मोड मिल जाता है। Display के व्यू एंगल या जो Display ब्राइटनेस है वो ठीक फील कराती है, आउटडोर में भी ठीक है। इनफैक्ट ब्राइटनेस ज्यादा ही लो हो गया दोस्तों, <laughs> दिख नहीं रहा था, लो भी हो जाता है। तो यहाँ पे जो आपको मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस है वो अच्छा मिलता है, Display के जो कलर्स वगैरह आते हैं। इनफैक्ट मैंने नोटिस किया four K H D R video playback smooth है, नॉर्मल फोर के भी स्मूथ है। यूट्यूब पे एच डी आर का सपोर्ट है, हालांकि यहाँ पे नेटफ्लिक्स पे एच डी आर वीडियो का सपोर्ट शो नहीं करता, वाइड वन एल वन देखने को मिल जाएगा। और साथ में इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है, स्पीड आपके सामने है। और Display प्रोटेक्शन मुझे ऑफिशियली पता नहीं है कौन सा Display प्रोटेक्शन है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके Performance की। यहाँ पे आपको Snapdragon 7 Gen 1 मिलता है और ये प्रोसेसर एक्चुअल में ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आया था। फाइव पॉइंट एट यानी कि सिक्स लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिलता है। L P D D R four X RAM है, यूएफएस 2.2 स्टोरेज है। बाकी फोन मैंने अभी ज्यादा टेस्ट तो नहीं किया, थोड़ा बहुत जो मैंने फोन यूज किया है नोटिस किया, ये कोई हैवी परफॉर्मेंस को टारगेट नहीं करता, लेकिन यहाँ पे जो एप्लीकेशन वगैरह लॉन्च करो या यूआई स्क्रॉल करो तो फोन यहाँ पे स्मूथ फील करा रहा है। बाकी स्पेशली गेमिंग तो नहीं, लेकिन हाँ कैजुअल गेम आप खेल सकते हो। बाकी मैंने नोटिस किया टेम्परेचर गेमिंग वगैरह के टाइम थोड़ा ज्यादा गेन करता है, ऐसा मुझे इनिशियली देखने को मिला। और सेम टाइम मैंने चेक किया वन ट्वेंटी हर्ट्ज जो ऑप्टिमाइजेशन है वो अच्छा दे रखा है, यहाँ पे मोस्टली जगह ऑप्टिमाइज्ड है। एंड ये एक सैमसंग का फोन है तो यहाँ पे आपको पता है वन यूआई मिलेगा, एंड्रॉइड 14 के साथ वन यूआई 6.1 मिलता है। इन फ्यूचर सॉफ्टवेयर अपडेट इसको अच्छा खासा मिलने वाला है, फोर इयर्स ऑफ एंड्रॉइड और five years of software update मिलने वाला है, तो long software update in future दिया जाएगा। पहली बार जब फोन सेटअप करो तो यहाँ पे आपको कुछ एक्स्ट्रा ब्लोटवेयर्स ऐप्स देखने को मिल जाते हैं, ये आप देख सकते हो। थोड़ा इनिशियली आपको सेटअप करना पड़ेगा, अनइंस्टॉल हो जाते हैं। लॉक स्क्रीन पे जो आपको ग्लैंस का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इसको भी होम स्क्रीन सेटिंग में जाके ये ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे जैसा मैंने कहा एनएफसी का सपोर्ट मिल जाएगा, सैमसंग वॉलेट मिलता है, नोक सिक्योरिटी मिल जाएगा, तो उसकी वजह से आपको सिक्योर फोल्डर का ऑप्शन भी मिल जाएगा। कॉलिंग के टाइम आपको वॉइस फोकस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और जो गुड लॉक एप्लीकेशन आती है ना सैमसंग की एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन वाली, उसका सपोर्ट यहाँ पे नहीं है, वो मोस्टली वैसे ए सीरीज के फोन में होता है। लेकिन बाकी चीजें जैसे अभी तो पता ही आपको क्विक शेयर देखने को मिलता है, गैलरी में आपको फोटो को रीमास्टर करने का ऑप्शन, ऑब्जेक्ट इरेजर का ऑप्शन, या फिर इमेज क्लिपर बैकग्राउंड रिमूव करने का किसी फोटो से फिर उसको कहीं पेस्ट करने का, ये सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। और फाइनली नंबर है इसके कैमरा की बात करने का। यहाँ पर आपको बैक साइड तीन कैमरा दिखाई दे रहे हैं, 50 मेगापिक्सल मेन ओआईएस के साथ, बाकी दोनों कैमरा स्टैंडर्ड है। यहाँ पे 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro और सेल्फी यहाँ पे 50 मेगापिक्सल की देखने को मिलती है। इनिशियली मैंने कुछ फोटोज क्लिक किए, इससे कुछ अलग अलग कंडीशन में ये फोटोज आप देख सकते हो। फोटोज यहाँ पे मैं ओवरऑल कहूँ तो यहाँ पे डायनेमिक रेंज बैलेंस कर लेता है, डिटेल्स भी ठीक देखने को मिल जाते हैं कुछ फोटोज में, हाँ लेकिन लगता है कि शार्पनेस ज्यादा है। बाकी और कुछ फोटोज आप देख सकते हो लो लाइट में भी क्लिक की गई है। और वीडियो की बात करें 4K 30 FPS तक की वीडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो बैक कैमरे से, जो मेन कैमरा है उससे, और 1080p क्वालिटी पे आपको 60 FPS का ऑप्शन मिल जाएगा। और 4K का option by the way back main camera और सेल्फी दोनों कैमरा में दे रखा है 30 FPS पे।
अगर आप ऑडियो क्वालिटी का अंदाजा लगाना चाहते हैं तो कुछ ऐसी सी इसकी ऑडियो क्वालिटी देखने को यहाँ पर मिल जाती है। तो ये नॉर्मल लाइट कंडीशन में कुछ ऐसी वीडियो मिलती है सेल्फी कैमरे से, तो यहाँ से आपको ना ऑडियो और वीडियो का अंदाजा दोनों लग जाएगा।
मैंने लेकिन एक चीज नोटिस किया इसके कैमरे में, जब वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं जैसे कि 4K वीडियो रिकॉर्डिंग, तो रिकॉर्डिंग के थोड़ी देर बाद यहाँ पे एक टेम्परेचर वार्निंग मैसेज आ जाता है, तो हमें थोड़ा वेट करना पड़ता है कूल होने के लिए, उसके बाद फिर से रिकॉर्डिंग स्टार्ट होता है। तो सैमसंग को यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर अपडेट देना चाहिए इसे फिक्स करने के लिए। तो ये सारा कुछ देखने को मिलता है गैलेक्सी F55 में। इनिशियली मैंने जो जैसे दिया वो शेयर किया आपके सामने। यहाँ पर फोन का इन हैंड फील मुझे अच्छा लगा, डिस्प्ले अच्छा लगा। अभी तो ये लोग एम सीरीज एफ सीरीज में भी इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देने लगे, पहले तो साइड में आता था। आपको कैसा लगा ये फोन, आप अपना ओपिनियन कमेंट में जरूर बताइए, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।